यहां पार 3BS के house plan 22 into 40 का house plan तो outside का जो wall उसको हम पहले करेंगे थोड़ा सा draw और उसको highlight अच्छे से highlight करना है क्योंकि plan का एक तरीका होता है अच्छा सा drawing करना है उससे क्या होता है plan और भी अच्छा लगता है तो इसमें देखिए जो plan हमने यहां पर क्या है 3-bedroom का plan 3-bed आप द देखिए इसका जो wall इसको highlight करना है नहीं तो आपको अच्छा नहीं लगएगा देखने में इसके मैंने इस तरीका डाइंग यहां पर आपके साथ शेयर करते हैं तो इसके बाद देखिए यहां पार देखिए यहां पार देखिए डाइनिंग ब्राइंग everything मैंने दिखाया है 800 से कुछ जादा इसके square feet है इस plan में ठीक है इसमें kitchen भी है kitchen को मैंने open डग दिया है तो इसको आप थोड़ा सा change कर सकते तो आपको अगर लगता है हाँ इसको change करने चाहिए तो आप kitchen को थोड़ा सा change कर दीजिए कोई बात नहीं है और आपको कोई भी modification करना है इस plan के हमारा जो knowledge है इसके सबसे क्या है आपको कोई भी motivation करना है आप कर सकते है सरफ आपको एक demo plan type का हमने दिया है और इसका जो outside inside wall जो भी आप देख रहे है इसको हमने बनाया है five inch का wall के साथ ठीक है अब ही जो draw हम यहाँ पर कर रहा है यह हमारा door का position है तो door भी हमने दिखाया है यहाँ पर क्यूंकि door घर का एक बहुती महत्यपून option है और यहाँ पर कहाँ पर रखना है door को कैसे इसको open करना है और सब कुछ यहाँ पर हम लखेंगे ठीक है वह तो हो गया उसके बाद हम window के बारे में बात करेंगे window हम late color से window का जो position है यहाँ पर हम थोड़ा सा color करेंगे late color से तो furniture layout plan भी आप देखी एक बार late color से color करने के बाद हम जाएंगे तूसरा उसका details drawing में पहले हम late color से इसको करते है उसको mark करके कितना measurement आएगा यह सब कुछ हम आपके साथ share करेंगे ठीक है तो चलिए इसको भी हम थोड़ा सा color करते है उसके बाद तो हो गया यह उसके ब जो है 40 feet तो आइसको आप 22 feet into 40 feet का plan के हिसाब से चलिए इसमें 3 bedroom है तो उसको भी हमने दिखाया है तो और एक चीज़ यहाँ पार script कर दिया है मैंने जो है यहाँ पार हमारा window का position ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते है स्टार्टिं से यहाँ पार जो आएगा हमारा main gate जो है entry entry यहाँ पर क्या है देखिए 3 sitter है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे drawing प्लास living का position रखेंगे ठीक है तो इसका तो measurement देखिए जो measurement है 10 feet 9 inch यह पूरा measurement है और इधर जो है 10 feet 11 inch तो इसके सब सब का measurement यहाँ पर रखना है उसके पास ही देखिए यहाँ पर आप रखने के बाद यहाँ पर आपका आजाएगा 3 feet 6 inch wide का landing उसके बाद यहाँ पर आएगा 3 feet wide का इधर आएगा 3 feet wide का टोटाल यहाँ यहाँ पर 6 feet 5 inch का width का landing उसके स्टेयार केस हो गया तो स्टेयार केस के बाद हम यहाँ पर एक डोर रखेंगे हम जाएगा अंदर अंदर जाने के बाद यहाँ पर आएगा dining तो dining table यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है तो इधर कितना डिस्टेंस आएगा 10 feet 9 inch और टोटाल डिस्टेंस कितना आएगा 16 feet 5 inch टोटाल डिस्टेंस तो यहाँ पर open kitchen open kitchen तो 7 feet 4 inch का open kitchen ठीक है open kitchen के बाद हम यहाँ पर एक open space रखेंगे open space तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब है आपको घर में अंदर जाना है घर के अंदर इसके घर के अंदर तो इसमें क्या होका आपको comfortable एक जागा चाहिए जहाँ से आप घर के अंदर जा सकते इसलिए हमने open space रखाए जहाँ से सामन लिकर घर के अंदर सभी जागा जा सकते ठीक है उसके बाद next हम जाएंगे यहाँ पर एक common bath plus latin अगर आपको लगता है और भी एक latin या बाद चाहिए तो आप stair के नीचे बताएंगे 8 feet का distance okay next हम जाएंगे इसके अंदर तो यहाँ पर आएंगे हम first bedroom यहाँ पर तो left right side में बेडरूम left side में और एक bedroom और front side में और एक bedroom तो three bedroom हमें यहाँ पर लिक के दिया है उसके बाद इसका detailing पर जाएंगे ठीक है तो इसका detailing का बतलब distance 10 feet 9 inch इधर जो distance है 10 feet okay असरा उसके बाद दूसरे side का distance कितना है 13 feet और इधर कितना है 11 feet okay तो हो गया दो बेडरूम के साथ और एक bedroom तो इसका distance कितना है देखिए 10 feet तो इस side में टोके और इस side में 10 feet 6 inch हो गया है उसके बाद देखिए यहाँ पर window ventilation window अच्छा outside में जो window हमने पुबेट के आई open area में अगर आपके पास यह आप open नहीं है आपको duct और shaft का use करना चाहिए ठीक है तो सभी राज्य में या सभी state में ऐसा नहीं होता है तिरों side block नहीं होता है तो इसलिए मैंने सभी के लिए यहाँ बनाया है उसके बाद जो जाएंगे हम इसका column का position में ठीक है तो थोड़ा थोड़ा करके हम column को भी इधर provide कर देथे तो देखिए column का position हम थोड़ा थोड़ करेंगे इधर देखिए पहले हम जो कोना है वहाँ पर column पोबैट करते उसके बाद बाकी जो portion 16 feet का gap है तो हम क्या करेंगे इसका center में column पोबैट करेंगे उसके बाद इधर भी column पोबैट करना चाहिए क्योंकि यहाँ पर gap जादा है ठीक है तो यह था column का position तो column का size कितना है तो यह तो मुझे दिखाना है 10 inch by 12 inch का column और outside wall 5 inch wall और inside wall 5 inch wall उसके बाद जो बाद है यहाँ पर इसका जो door का position देखिए 3 feet का door इधर जो है 3 feet का door और इधर जो है 3 feet का door और इधर जो है 3 feet का door और इधर जो है 2 feet 8 inch का door ओके उसके बाद जो main gate इधर इहाँ पर आएगा 5 feet wide का main gate आएगा ठीक है 5 feet आखिए आप gate को नहीं तो इधर से जाने का comfortable जानी नहीं होगा तो उसके बाद जो है आपका total square feet कितना है total है 880 square feet इसका total cost कितना आएगा cost हम इहाँ पर दिखाएगे ठीक है तो हम इहाँ पर लिखे देते है building cost building cost का मतलब है building बनाने में कितना खर्च आएगा तो खर्च होता है हर जो state है उसमें कुछ अलग-अलग rate होता है तो इसमें इसलिए हमाने एक यहाँ पर हमने 12 to 15 lakhs का लखा है ठीक है चलिए वीडियो पर end करते है चलते next वीडियो पर